नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं DD HIMACHAL, हिमाचल के रंग दूरदर्शन के संग। मैं हूं आपके साथ मेघा शर्मा और आज के कार्यक्रम में हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। दर्शकों, आप जानते ही हैं कि इस कार्यक्रम का अहम उद्देश्य कृषि जगत से जुड़ी तमाम जानकारियां आप सभी से साझा करना है। आज की बात करें तो दुग्ध उत्पादन एक दुग्ध व्यवसाय के रूप में स्थापित हो चुका है। भारत में खास तौर से श्वेत क्रांति के बाद भारत एक अग्रणी राष्ट्र के रूप में उभर कर सामने आया है। इसी कड़ी में हमारे आज के कार्यक्रम का अहम विषय रहेगा पहाड़ी क्षेत्रों के किसानों के लिए डेयरी फार्मिंग व्यवसाय। और इस विष-, और इस विषय पर ज़्यादा जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हैं वेटनरी पॉलीक्लिनिक कांगड़ा से veterinary officer doctor Munish Thakur. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत करते हैं हम आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए।
Thank you so much.
Ji doctor जी, जैसे कि आज हम बात करने जा रहे हैं दुग्ध उत्पादन के बारे में, डेयरी फार्मिंग के बारे में, तो मेरा आपसे आग्रह है कि आप हमारे दर्शकों को डेयरी फार्मिंग के बारे में थोड़ा जानकारी दें।
जैसे कि आपको पता है dairy farming is a part of an agriculture. जो डेयरी फार्मिंग है उसके मेनली बेसिक थ्री ऑब्जेक्टिव्स हैं। फर्स्ट मिल्क प्रोडक्शन मतलब दूध का उत्पादन। सेकंड मिल्क प्रोसेसिंग मतलब डिफरेंट साइंटिफिक मेथड से आपने अपने दूध को गर्म करना है so that you can get the maximum benefit out of your milk, जिसे हम बोलते हैं क्लीन मिल्क प्रोडक्शन, स्वच्छ दूध उत्पादन। और थर्ड इसका ऑब्जेक्टिव है मिल्क को सेल आउट करना। सो, ये सब कार्य डेयरी फार्मिंग के अंतर्गत आते हैं। अगर अकॉर्डिंग टू सैंपल सर्वे के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, ठीक है, basic animal husbandry statistics government of India के according department of animal husbandry dairying and fisheries ने यह पता लगाया है कि हमारा जो रैंक है इंडिया का इन एंटायर वर्ल्ड में फर्स्ट है और टोटल मिल्क प्रोडक्शन वो है 221 million tons approximately and per capita availability means average per person 406 grams per day milk की रिक्वायरमेंट है किसी भी ह्यूमन बीइंग को।
जी। ठीक है।
सो, ये सब कार्य डेयरी फार्मिंग के अंतर्गत आते हैं।
जी डॉक्टर मुनीश, अगर कोई डेयरी फार्म स्थापित करना चाहता है, शुरू करना चाहता है, तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो एक पशुपालक को ध्यान में रखनी ज़रूरी है?
जब भी आप डेयरी फार्म एस्टैब्लिश करें उसके लिए मैं आपको दो सुझाव सबसे पहले देना चाहूँगा।
जी।
सबसे पहला सुझाव, अगर आप dairy farm small scale level पे स्टार्ट करना चाहते हैं, मतलब आप डेयरी फार्म छोटे पैमाने पे स्टार्ट करना चाहते हैं, सो उस कंडीशन में आप पशु चिकित्सक के पास जाएं जिसके पास B V S C and A H की डिग्री हो, और उनके पास जाएं और उनसे पूछें वह किन सब चीज़ों का ध्यान रखें जिसकी वजह से उनको मैक्सिमम मिल्क प्रोडक्शन उनके डेयरी फार्म से मिले।
हम्म। जी।
सेकंड, अगर आप डेयरी फार्म बहुत लार्ज स्केल पे एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, मतलब बड़े पैमाने पे स्टार्ट करना चाहते हैं, सो उस कंडीशन में हमारे हिमाचल में एक ही पशु महाविद्यालय है जो कि पालमपुर में स्थापित है और वहाँ पर एक डिपार्टमेंट है जिसे बोलते हैं LPM, livestock production and management.
जी।
आप उनके पास जाएं, वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट होंगे जो कि डिफरेंट डिफरेंट काडर्स के हैं। आप उनके पास जाएं और उनसे पूछें वह किन सब चीज़ों का ध्यान रखें अपने डेयरी फार्म को इस्टेब्लिश करने में, so that they will get the maximum benefit out of it. So dairy farm को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले स्थान का चयन करना होता है। मतलब डेयरी फार्म आप ऐसे एरिया में बनाएं जो कि ना तो ऊंचाई में हो ना ही बहुत ज़्यादा गहराई में हो। अगर ऊंचाई में डेयरी फार्म होगा तो मैक्सिमम रेस्पिरेटरी डिजीज होने के चांसेस मिलेंगे और मैक्सिमम मॉर्टेलिटी भी होगी, मतलब डेथ रेट भी इंक्रीज हो जाएगा। और अगर आप डेयरी फार्म बहुत उतराई में बनाते हैं तो बारिश के टाइम में बारिश का पानी मल मूत्र के साथ एकत्रित हो जाएगा, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां होने के चांसेस रहेंगे। Then स्थान का चयन मैंने आपको बताया, स्थान के चयन में आपको डायरेक्शन का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। उत्तर दक्षिण दिशा से लेकर पूरब व पश्चिम की ओर आपके doors as well as windows की डायरेक्शन होनी चाहिए, सो that maximum sunlight आपके एनिमल को मिल सके। Second, man power enough amount में होना चाहिए। थर्ड, विपणन की सुविधा वहाँ पर इनफ होनी चाहिए, सो that जो भी आप मिल्क और मिल्क से बने हुए प्रोडक्ट्स लाइक घी है, बटर है, आपका लस्सी हो गया, सो आप नियर अबाउट जो भी दुकानें हैं आप वहाँ पर सेल आउट कर सकें। सो ये सब चीज़ें आपको कभी भी आपने इस्टेब्लिश करना है डेयरी फार्म, उसमें आपको पता होनी ज़रूरी है और अनिवार्य है।
जी डॉक्टर साहब, हम देखते हैं कि पहाड़ी क्षेत्रों में जो है दुधारू पशु के रूप में गाय का ज़्यादा पालन किया जाता है, तो गाय के कौन-कौन से ब्रीड है जो पहाड़ी क्षेत्रों में पाले जाते हैं जिससे कि दुग्ध उत्पादन ज़्यादा मात्रा में होता हो?
जी मैम, तो सबसे पहले तो आपको पता है पहाड़ी गाय, वह तो हमारा मतलब मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने में काफ़ी अच्छे टाइम से काफ़ी हेल्प कर रहा है। और सेकंड आप ये पूछ रहे हैं कि और कौन सी ब्रीड्स हैं, तो उसमें मैं सुझाव देना चाहूँगा जर्सी ब्रीड और Jersey cross and Holstein Friesian cows को आप अपने एरियाज़ में रखें, so that you will get the maximum benefit out of it. और आपका जो मिल्क प्रोडक्शन है वो जैसे फर्स्ट रैंक पे है इन एंटायर वर्ल्ड, वह उस पर रहे।
जी डॉक्टर साहब, ये तो आपने इन ब्रीड्स के बारे में बताया, क्या इसके अलावा और भी ब्रीड्स हैं जिन्हें हम पहाड़ी क्षेत्रों में पाल सकते हैं जो यहाँ की जलवायु, यहाँ के वातावरण के अकॉर्डिंग खुद को ढाल सके, जिससे कि दूध की जो प्रोडक्शन है उसमें बढ़ोतरी हो सके पहाड़ी क्षेत्रों में ख़ास तौर से?
तो मैम उसमें मेनली टू ब्रीड्स मैंने आपको बताया, जर्सी और जर्सी क्रॉस को आप अपने पहाड़ी क्षेत्र में रखें और आपको उससे मैक्सिमम मिल्क प्रोडक्शन मिलेगा। Now days district Kangra में एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसका नाम है प्रोजनी टेस्टिंग वो जर्सी ब्रीड के लिए ही चल रहा है और वो बहुत अच्छे वे से काम भी कर रहा है।
जी।
सो, उसका भी मेन मोटिव यही है कि जो हमारा मिल्क प्रोडक्शन में रैंक फर्स्ट है हम उसको स्टैगनेंट रखें और जिसकी वजह से हमारा पूरे विश्व भर में हमारा जो रैंक है वो फर्स्ट रैंक पर ही रहे।
हम्म। जी, बहुत बढ़िया। इसके अलावा बात आती है दुधारू पशु के हृष्ट-पुष्ट रहने की, जिसके लिए उनको अच्छा जो है दाना और जो पत्तियाँ हैं, जो फसलें ख़ास तौर से उनके लिए उगाई जाती है, तो उसका सही मात्रा में जो उत्पादन ज़रूरी रहता है। तो पहाड़ी क्षेत्र में वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो उगाई जा सकती है कि जिससे दूध प्रोडक्शन में और हेल्प हो सके?
सो, कभी भी आपने मिल्क प्रोडक्शन को इन्हेंस करना है मतलब इंक्रीज़ करना है, उसके लिए आपको सबसे पहले पता होना चाहिए बैलेंस डाइट क्या होती है।
हम्म। जी।
बैलेंस डाइट वह डाइट होती है जो दाना प्लस चारा से मिलकर बनी हुई है।
हम्म।
उसमें इनफ अमाउंट में carbohydrates, proteins, vitamins, minerals, sugars, water होता है। और किन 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 चीज़ों को मिलाकर बैलेंस डाइट बनती है, जैसे उसमें आ गया खलियाँ, खलियाँ में आपके पास आ गया तिल, बिनोला और उसके बाद आ गया मोटे अनाज। मोटे अनाज में वीट, मेज़, बाले, सोरगम, ओट्स और थर्ड आ गया बाय प्रोडक्ट्स ऑफ आटा, ठीक है।
हम्म।
तो उसमें चावल, चुन्नी, चौकर ये सब आ गया। और अनदर वन is iodine नमक, विटामिन डी थ्री।
हम्म।
सो ये सब चीज़ें होनी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ साथ एक चीज़ है मिनरल मिक्सचर। मिनरल मिक्सचर जिसे हम चूरन बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में, उसमें there are so many market preparations जो कि अवेलेबल हैं, जिसमें से हिमचलिएट आ गया, मिनफा गोल्ड आ गया, एग्रीमिन फोर्ट आ गया।
हम्म।
वह आप अपने जानवर को दें जिसकी वजह से आपको मैक्सिमम मिल्क प्रोडक्शन आपके जानवर से मिल पाए।
जी डॉक्टर साहब, जैसे कि दुधारू पशुओं को चोकर और फीड दिया जाता है, इसके अलावा और भी चीज़ें दी जाती हैं, तो क्या वो ब्रीड के अकॉर्डिंग दिया जाता है? उनकी जो क्वांटिटी की बात कर रही हूँ मैं, क्या वो ब्रीड के अकॉर्डिंग दिया जाता है या कोई उसका अलग पैमाना है?
वह ब्रीड के अकॉर्डिंग भी दिया जाता है और बॉडी वेट के अकॉर्डिंग भी दिया जाता है और क्लाइमेटिक कंडीशंस के अकॉर्डिंग भी दिया जाता है।
ठीक है।
जैसे कि मैं बात करूँ गर्म इलाके की, जो कि डिस्ट्रिक्ट ऊना में है और border areas of other Punjab में जो हिमाचल का एरिया है, राइट, तो वहाँ पर आपने जो जैसे कि गर्मियों में उनको ठंडी चीज़ें ज़्यादा देनी है।
हम्म। जी।
और अगर मैं बात करूँ शिमला की, रामपुर बुशहर की, पालमपुर की, तो वहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशंस अच्छी होती हैं, तो उस कंडीशन में आपको गर्म चीज़ें देनी है और वो कितनी क्वांटिटी में देनी है और कब कब देनी है वह आपको एक क्वालिफाइड वेटनेरियन ही बता सकता है।
हम्म।
और जिसके लिए आपको जो भी आपके टाउन में वेटनरी हॉस्पिटल है वहाँ पर आप उनके पास जाएं और उनसे मिलें और उनसे पूछें वह किन किन चीज़ों का ध्यान दें अपने एनिमल की डाइट में, so that they will get the maximum benefit out of it.
Doctor साहब, ये तो बात थी कि हम अपने दुधारू पशु को किस तरह से हृष्ट-पुष्ट रख सकते हैं, लेकिन अब बात आती है कि जब आ, हमें दुधारू पशु में हीट डिटेक्ट करनी हो या जिसे हम आ, आम बोलचाल की भाषा में आ, दुधारू पशु के बोलना कहते हैं ना कि गाय बोलती है, तो वो किस तरह से जो हमारे जो पशुपालक भाई बहन हैं वो कैसे उस हीट को डिटेक्ट कर सकते हैं सही समय पर?
जो मैं अपने प्यारे किसान भाई बहनों को बताना चाहूँगा, जब भी आपका एनिमल हीट में आए, सबसे पहले आपने उसके क्लिनिकल साइंस देखने हैं कि कौन-कौन से एनिमल है वो साइंस दे रहा है। जैसे अगर हम जानवर को देखें तो उसकी जो डाइट है वह कम हो जाती है जब वो हीट में आता है।
हम्म,
और सेकंड, एक जानवर का दूसरे जानवर के ऊपर चढ़ना जिसे हम माउंटिंग बोलते हैं। और थर्ड, योनि से स्वच्छ डिस्चार्ज निकलना।
हम्म,
वो स्वच्छ मैंने वर्ड यूज़ किया, वो ऐसा डिस्चार्ज होना चाहिए जो कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो, सो that एक दूसरे को हम उस डिस्चार्ज से देख पाएँ।
जी। ओके।
और समटाइम्स क्या होता है कि डिस्चार्ज में ब्लड होता है या क्लाउडीनेस होती है या फिर उसमें अनदर कलर होता है, सो इमीडिएटली आपको उस कंडीशन में आप क्वालिफाइड वेटनेरियन से मिलें और उनसे ट्रीटमेंट करवाएं उस डिस्चार्ज को ठीक करने का।
हम्म,
और अनदर इसके जो क्लिनिकल साइंस है, जो वेजाइना की म्यूकस मेम्ब्रेन है वह रेड कलर की हो जाएगी और उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन है वो रेड कलर की होगी ही होगी, साथ ही साथ में आपने देखा होगा वहाँ पर सूजन भी आ जाएगी।
हम्म,
सो ये सब कॉमन क्लिनिकल साइंस है जो कि हर एक किसान भाई बहन को पता होने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जब भी आपका जानवर हीट में आए, उसका जो बेस्ट टाइम पीरियड होता है उसको गाभन करवाने का, either by the natural service with the help of bull और either by the artificial insemination, वह है 12 आवर्स से लेकर 18 आवर्स के बीच में, जिस, जिसे हम नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं mid heat to end of oestrus.
जी।
So ये आपको पता होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप डेयरी फार्म एस्टेब्लिश किया हुआ है या आपने अपने घर में जानवरों को रखा हुआ है।
डॉक्टर साहब, हम देखते हैं कि जो पहाड़ी क्षेत्र है यहाँ की जो वेदर कंडीशन है, क्लाइमेट है, वो बदलता रहता है। अक्सर हम देखते हैं कई बार बहुत ठंड पड़ जाती है, है ना, जब बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ जाती है। आजकल बरसातों का मौसम है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और हिमाचल के कुछ एरियाज़ है जैसे कि ऊना की बात ले लो, वो अक्सर गर्म ही रहता है। तो जब गाय गाभन है तो उसका हम देखभाल या रख रखाव किस तरह से कर सकते हैं उन एडवर्स वेदर कंडीशन में?
जैसे कि आपका एनिमल प्रेग्नेंट है, चाहे एनिमल प्रेग्नेंट हो चाहे ना हो, being veterinarian, being वेटनरियन मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि आपको सबसे पहले तो उसको बैलेंस डाइट देनी है।
हम्म, जी। ji. हम्म। जी।
बैलेंस डाइट मैंने आपको पहले भी बताया कि कौन-कौन सी इंग्रेडिएंट से मिलकर बनती है।
हम्म। जी।
आपको अपने एनिमल का प्रॉपर डिवर्मिंग भी करवाना है।
हम्म।
डिवर्मिंग मतलब पेट के कीड़ों को भी मारना है।
जी।
एटलीस्ट सिक्स मंथ्स में आपको एक बार उसको डिवर्मिंग करवाना ही करवाना है।
हम्म।
और वो डिवर्मिंग के लिए different different tablet bolus form में भी आती है, अगर छोटे जानवर है तो टैबलेट फॉर्म में भी आती है, जिसमें अल्बेंडाजोल होता है, फैन बंडाजोल होता है। इन दोनों में डिफरेंस ये है कि जो अल्बेंडाजोल है वो प्रेगनेंसी में नहीं देते, क्योंकि अगर हम उस बोलस को या उस टैबलेट को, अल्बेंडाजोल को हम प्रेगनेंसी में देंगे तो एनिमल का एबॉर्शन होना कंफर्म्ड है।
जी। हम्म।
सो, उसके लिए मैं प्यारे किसान भाई बहनों को ये बताना चाहूँगा, वह मार्केट में जाएं और फैन बंडाजोल लें, क्योंकि वह प्रेगनेंसी में भी as well as normal condition में भी एनिमल के लिए हेल्पफुल है, उससे कोई भी एबॉर्शन होने के चांसेस नहीं हैं।
ठीक है।
अब बात आ गई क्या डाइट दें during the time of winters.
जी।
So जैसे कि पहाड़ी क्षेत्र हैं, जैसे पालमपुर हो गया आपका, शिमला हो गया, रामपुर बुशहर साइड हो गया, किन्नौर, लाहौल स्पीति है, तो उस कंडीशन में आपको गर्म चीज़ें ज़्यादा देनी है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और अगर आप ऊना रीजन से बिलोंग करते हैं या नियर बाय हिमाचल के उन बॉर्डर एरियाज से बिलोंग करते हैं जो कि पंजाब के साथ टच में हैं, उस कंडीशन में आप उनको ठंडे प्रोडक्ट्स दें, सो that जानवर अच्छे रूप से हीट पे आए।
जी। हम्म।
जब अच्छे रूप से हीट पे आएगा then definitely milk production भी इन्हेंस होगा।
जी। अ, डॉक्टर साहब, आज जैसे हम बात कर रहे हैं डेयरी प्रोडक्शन की, तो मैं चाहती हूँ कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि जो खासकर से जो दुग जो दुधारू पशु हैं हमारे, उनमें कौन-कौन सी बीमारियां अक्सर देखी जाती है और जो उनके दूध उत्पादन की क्षमता को कम करती है या उनके जो प्रजनन दर को भी कम करती है, तो प्लीज़ उन बीमारियों के बारे में भी हमारे दर्शकों को अवगत करवाएं।
जैसे मैम आपको पता है डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स को डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की डिजीज़ेस होती हैं, राइट?
ठीक है।
तो कभी भी आपके एनिमल को डिजीज़ होती हैं, if I talk about the cattles and the buffaloes, ठीक है, सो गाय और भैंसों में सात बीमारियां पाई जाती हैं जिसके अगेंस्ट हम वैक्सीनेशन करते हैं, जिसमें आता है foot and mouth disease, haemorrhagic septicaemia, black quarter, anthrax, brucellosis, infectious bovine rhinotracheitis and theileriosis.
हम्म। ठीक है।
और ये तो होगी गाय और भैंसों की।
हम्म।
अब मैं बात करूंगा जैसे शीप और गॉट्स की, ठीक है।
हम्म।
शीप और गॉट्स में लाइक एंथ्रेक्स है, हेमोरेजिक सेप्टिसीमिया है, एंटेरोटॉक्सीमिया है, ब्लैक क्वार्टर है, फुट एंड माउथ डिजीज़ है, शीप पॉक्स है, गॉट पॉक्स है, कॉन्टेजियस कैप्राइन प्लूरोनिमोनिया है। सो इन सब के लिए भी वैक्सीनेशन होती है, राइट। और अगर मैं बात करूं पोल्ट्री की, पोल्ट्री को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक तो ब्रॉयलर और एक है लेयर।
ब्रॉयलर को हम मीट प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, जो लेयर है उसको हम एग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। उसमें भी डिफरेंट डिफरेंट डिजीज़ के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स पे वैक्सीनेशन किया जाता है। If I talk about the broiler तो उसमें आ गया आपका मैरेक्स डिजीज़, रानीखेत डिजीज़ और गुम्बोरो डिजीज़। और एंड अगर मैं बात करूँ लेयर की, जिसको हम एग प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, तो उसमें आ गया आपके पास Marek's disease, Ranikhet disease, infectious bronchitis, Gumboro disease और fowl cholera, fowl pox, spirochetosis, egg drop syndrome. तो ये डिफरेंट डिफरेंट जब भी आउटब्रेक होता है तो उस टाइम पे इनकी वैक्सीनेशन किया जाता है और जानवर की लाइफ को सेव किया जाता है।
जी, अभी आपने बात की वैक्सीनेशन की, तो वैक्सीनेशन का कैसा, किस तरह का स्केड्यूल रहता है, किस किस तरह से दी जाती है, किस टाइम पे दी जाती है?
ओके। अगर मैं बात करूँ फुट एंड माउथ डिजीज़ की, ठीक है, जिसमें आपने देखा होगा खुर पक जाते हैं जानवर के, उसमें से ब्लड निकलता है, पस पड़ जाती है।
हम्म, जी। हम्म,
सो उसको साल में दो बार करते हैं, एक तो मार्च मंथ में और एक सितंबर मंथ में। एक होता है हेमोरेजिक सेप्टिसीमिया और ब्लैक वाटर।
हम्म,
हेमोरेजिक सेप्टिसीमिया आपने सुना होगा, जिसे बोलते हैं गल घोटू, राइट।
अच्छा, जी जी जी।
और एक मैंने आपको बोला ब्लैक वाटर, जिसे हम बोलते हैं लंगड़ा बुखार, और उसका भी डिफरेंट डिफरेंट टाइम पीरियड्स में उसका वैक्सीनेशन किया जाता है।
हम्म, हम्म,
और न, मतलब मेरे कहने का यही है कि जो ये तो मैंने आपको पहले बताया सारी डिजीज़ेस जो जानवर में हो सकती हैं, बट उसमें से मोस्ट कॉमनली कौन-कौन सी हैं वो वेटनरियन और के पास ही आपको जाके इंफॉर्मेशन मिलेगी, या फिर जो वेटनरी का स्टाफ है जो प्रॉपर टाइमिंग पे जब वैक्सीनेशन का शेड्यूल होता है वो आपके घर में आएगा और आपके जानवर को वैक्सीनेशन देगा।
जी।
बट जब भी कभी आपके घर में वैक्सीनेशन करने के लिए फार्मर, फार्मासिस्ट आए या ई एच ए आए या वेटनरी से रेलेवेंट कोई भी टीम मेंबर आए, आपने ये बात कुछ चीज़ों का ध्यान में रखना है किसान भाई बहनों को।
हम्म, जी। हम्म,
सबसे पहले आपको ध्यान रखना है क्या वो एक प्रॉपर वैक्सीन कैरियर में वैक्सीन को लेकर आ रहे हैं, सो that उसका जो टेम्परेचर है वो प्रॉपर मेंटेन रहे।
जी। हम्म,
और जब भी आप अपने जानवर को वैक्सीनेशन करवाएं, आप प्रॉपर नीडल स्टेराइल होनी चाहिए, सरिंज भी स्टेराइल होनी चाहिए, और पर्टिकुलर एनिमल को डिफरेंट डिफरेंट मतलब न्यू नीडल्स का यूज़ होना चाहिए और न्यू सरिंजेस का यूज़ होना चाहिए। और टेम्परेचर के बारे में तो मैंने आपको पहले बताया ही है कि कोल्ड चेन में उसको प्रॉपरली मेंटेन रखना है, क्योंकि अगर हम इन छोटी-छोटी चीज़ों को नहीं ध्यान में रखेंगे सो हमारे जानवर को उस डिजीज़ का होने का उतना ही ज़्यादा चांसेस हो रहेगा। सो जिसकी वजह से जब डिजीज़ होगा तो एनिमल डेफिनेटली मिल्क प्रोडक्शन पे भी इफ़ेक्ट पड़ेगा।
जी।
जब मिल्क प्रोडक्शन में इफ़ेक्ट पड़ेगा तो उसकी उसकी जो प्राइस है वो भी डिक्रीज़ होएगी और और सेकंड जब एनिमल की हेल्थ वीक हो जाएगी सो उससे डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स हैं वो भी उभर कर आएंगी, जिसकी वजह से किसान भाई बहनों को काफ़ी नुकसान होने के भी चांसेस हैं। सो मेरे बोलने का यही मतलब है, जब भी आप अपने जानवर का वैक्सीनेशन करवाएं, वो थोड़ी बहुत चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताई हैं उनका हमेशा वो अपने माइंड में रखें।
जी, जी। ध्यान रखें, जी।
जी मैम।
लेकिन अहम मुद्दा अब आता है क्योंकि व्यवसाय करना है, मार्केटिंग करनी है, है ना? तो गांव में अक्सर हम देखते हैं कि अब पशुपालन कम होता जा रहा है, तो गांव में भी हम देखते हैं कि अ, लोग जो है दूध बेचते हैं, लेकिन अगर बड़े स्तर की बात की जाए तो क्या हिमाचल की बात करें तो प्रॉपर हमारे प्रोसेसिंग प्लांट्स हैं जहाँ पर जो है प्रॉपर जिससे कि मार्केटिंग हो सके आगे, तो क्या वो प्रॉपर सुविधाएं हैं?
जो मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट्स की जैसे आप बात कर रहे हैं वो डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में हैं।
जी।
जैसे कि ऊना डिस्ट्रिक्ट में भी है, if I talk about Mandi तो मंडी डिस्ट्रिक्ट में भी है और कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में मैं जॉब करता हूँ वहाँ पर भी हैं।
हम्म, हम्म। जी।
उनका भी मेन मोटिव यही है कि हम जो किसान से मिल्क ले रहे हैं उसको हम प्रॉपर पाश्चराइजेशन करें।
हम्म,
पाश्चराइजेशन एक वह प्रोसेस होता है जिसमें मिल्क को डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे रखा जाता है और उस मिल्क को डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे रखने का यही मोटिव है सो that हमें स्वच्छ दूध मिले, सो that हमें क्लीन मिल्क प्रोडक्शन मिले।
जी। हम्म। जी।
सो, अगर क्लीन मिल्क प्रोडक्शन मिलेगा then definitely जब हम उसको कंज्यूम करेंगे तो हम भी हेल्दी रहेंगे और जब हम हेल्दी रहेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट वे से हम भी सोसाइटी के लिए अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Whatever we are doing, either we are doing a job of a doctor or either we, we are doing a job of an engineer.
ji.
So different different processing plants हैं जो कि हमारे हिमाचल में हैं।
ji. डॉक्टर साहब, जाते जाते मैं चाहती हूँ आप हमारे जो डेयरी उत्पादक जो किसान हैं उनके लिए आप कोई मैसेज ज़रूर दें।
सो, मैं अपने डेयरी फार्मर्स को एक मैसेज ये देना चाहूँगा कि जब भी वह वेटनरी प्रोफेशन की बात करें तो उनको पता होना चाहिए वेटनरी प्रोफेशन कैसे काम करता है। आपने देखा होगा आप जिस भी गांव पे रहते हैं वहाँ पर एक पशु औषधालय होता है जिसे हम वेटनरी डिस्पेंसरी बोलते हैं। वहाँ पर पीवीए होता है जिसे बोलते हैं पंचायत वेटनरी असिस्टेंट। और उसका में अगर आपका जानवर बीमार हो गया है, आपने इमीडिएटली आपने उस पीवीए से मिलना है और उन उनको बताना है कि आपके जानवर में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अगर वह प्रॉब्लम वहीं ठीक हो जाती है तो बहुत बढ़िया, अगर वह प्रॉब्लम वहाँ ठीक नहीं होती है then in that condition आपको वेटनरी हॉस्पिटल में जाना है। जो वेटनरी हॉस्पिटल है वहाँ पर वेटनरी ऑफिसर होगा जिसके पास B V S C and A H की मिनिमम डिग्री होगी और साथ ही साथ वहाँ पर एएचए होगा, वेटनरी फार्मासिस्ट होंगे और क्लास फोर होंगे, अटेंडेंट्स होंगे। आप उनके पास जाएं और आप उनको बताएं कि हमने पशु औषधालय में अपने जानवर को दिखाया है।
यानी कि डॉक्टरी सलाह ज़रूर लें जब भी आप अपने फार्मिंग कर रहे हैं ये।
Yes ma'am.
तो दर्शकों, ये थे हमारे साथ डॉक्टर मुनीश ठाकुर। हम आशा करते हैं आज का कार्यक्रम आपको बेहद पसंद आया होगा। आज के इस अंक में इतना ही। बने रहिए DD HIMACHAL के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।